नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज किस नए क्लास में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले जो भी बीए के छात्र हैं जिनका सब्जेक्ट जियोग्राफी यानी कि भूगोल है, उन स्टूडेंट के लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि आप सभी के समस्त में जियोग्राफी यानी भूगोल का पूरा का पूरा मॉडल पेपर लेकर आ चुका हूं। और आप सभी के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे सर मॉडल पेपर प्रोवाइड करिए, तो मैं आप लोगों के समक्ष लेकर आ गया हूं पूरा का पूरा मॉडल पेपर। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, इस वीडियो से आप लोगों को काफ़ी मदद मिलेगी, काफ़ी ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जो आपके एग्जाम में आने के चांसेस होते हैं। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि पिछले कई वर्षों को मॉडल पेपर मिला के इस वर्ष का नया जो क्वेश्चन पेपर वो बनाया जाता है। तो ये पिछले साल का मॉडल पेपर देखते हैं, इसमें कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में आने के चांस है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो से शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा, मैं आपको सारी जानकारी देने वाला हूं। तो आप सभी को मालूम है कि बहुत सारे छात्रों की परीक्षाएं कल होने वाली है भूगोल की, तो वो छात्र ध्यान देंगे। आप सभी की परीक्षाएं जो होंगी, कुछ अति लघुत्तरीय क्वेश्चन आएंगे, कुछ लघुत्तरीय आएंगे, कुछ विस्तृत उत्तरीय आएंगे। तो जिसमें से आप लोगों को मैं आपको बता दूं, जो खंड आ बा सा में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो खंड आ में आप लोगों को अति लघुत्तरीय प्रश्न होंगे, जिसका आंसर आप लोगों को पचास शब्दों में देना होगा। और खंड ब में जो क्वेश्चन आएंगे वो लघुत्तरीय के होंगे, जिसका आंसर आप लोगों को ढाई सौ यानी कि दो सौ पचास वर्ड में देना होगा। जो विस्तृत यानी कि दीर्घ उत्तरीय जो क्वेश्चन होते हैं उनका आंसर जो आप लोगों को तीन सौ वर्ड में देना होगा। तो इन सभी के जो क्वेश्चन है वो मैं आप लोगों को बताने वाला, कौन से टॉप लेवल के, कौन से आप लोगों को गूगल पे बुक में पढ़ के जाना है। दोस्तों जो मैं आप लोगों के समझते पूरा का पूरा मॉडल पेपर लाया, उसमें कुछ जो वर्ड हैं वो आप लोगों को थोड़ा यानी कि क्लियर नहीं दिखेंगे। क्लियर इसलिए नहीं दिखेंगे क्योंकि ये ऐसे ही है ही मॉडल पेपर। तो मैं आप लोगों को बता दूंगा कि ये क्वेश्चन में ये लिखा है, तो आप लोग समझ जाइए। आप लोगों को हो सकता है सही से ना दिखे, लेकिन ये मैं पूरा का पूरा आप लोगों को बता दूंगा अभी कि क्या लिखा है यहाँ पर। पहला क्वेश्चन है, उसके बाद सारे क्वेश्चन पढ़ेंगे, उसमें कौन सा इंपॉर्टेंट है, कौन से आपको पढ़ के जाना है एग्जाम में, वो हम आपको सिलेक्ट करा देंगे अभी, ठीक है। लिखा है कि भौतिक भूगोल को परिभाषित कीजिए। तो भौतिक भूगोल के बारे में आप लोगों को बताना है, इसकी परिभाषा देना है, क्या है इसका, क्या मतलब है। सिर्फ पचास शब्दों में आप लोगों को इसका आंसर देना है, ठीक है, याद रखिएगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद करके रखिए जाइएगा। हम आप लोगों को इसी टाइम बता देंगे कौन इंपॉर्टेंट है कौन नहीं है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको पढ़ के जाइएगा, आपके एग्जाम में आ जाएगा, पक्का है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि गुटेनबर्ग, ठीक है, असंतत्य क्या है। तो ये क्वेश्चन आप लोगों को पढ़ना चाहे तो पढ़ लीजिएगा, अदरवाइज मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है। फिलहाल जो मैं पूरी का पूरा पीडीएफ आप लोगों को ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram पे और साथ साथ में WhatsApp Group पे भी डाल दूंगा, ठीक है। तो उससे आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि ये इस तरह आप लोगों को हो सकता है कुछ क्वेश्चन ना समझ में आए, क्योंकि इसमें थोड़ा धुंधला लिखा हुआ है, ठीक है। फिलहाल क्वेश्चन कौन से इंपॉर्टेंट है आप लोग ये देख लीजिएगा, वही आप लोग पढ़ के जाइएगा। अगला प्रश्न है कि वलन एवं भ्रंश तल को परिभाषित कीजिए। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट नहीं कहेंगे लेकिन पढ़ लीजिएगा आप लोग। वलन एवं भ्रंश तल को परिभाषित करें, यानी कि इसकी परिभाषा देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि मोनो, ठीक है, मोनोड नाक को स्पष्ट कीजिए। तो मोनो, ठीक है, मोनोडाक जो ना, ठीक है, मोनोड नाक, ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग इग्नोर कर सकते हैं, इसको लोग आप लोग ना पढ़िएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इतने क्वेश्चन मैं आप लोगों को पूरे मॉडल पेपर में बताने वाला हूँ, इनके अलावा भी मैं आप लोगों को Telegram पे और WhatsApp Group पे क्वेश्चन आप लोगों को बता दूंगा जो कि टॉप लेवल के हैं, ठीक है। इसके अलावा इन क्वेश्चनों के अलावा और भी क्वेश्चन मैं आपको अति लघुत्तर, लघुत्तर, विस्तृत उत्तर तीनों बताऊंगा, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि शैर्विक, ठीक है, स्थानांतरित को परिभाषित कीजिए। हरमंटन क्या है? तो ये सारे क्वेश्चन आप लोग को इंपॉर्टेंट नहीं है मेरे हिसाब से, इसलिए आप लोग पढ़ के मत जाइएगा, ठीक है। अगला है कि वतार को परिभाषित कीजिए, वतार की उत्पत्ति हेतु तो आवश्यक दो दशाओं का उल्लेख कीजिए। तो वतार के बारे में पढ़ लीजिए, इसकी परिभाषा पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ये गूगल पे आप लोगों को इसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अगला है कि प्रतिचक्रवात किसे कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको पढ़ लीजिएगा, चक्रवात या फिर मोस्ट आपके एग्जाम में आ सकता है प्रतिचक्रवात, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको जरूर पढ़ के जाइएगा, इसको मैं टिक कर दे रहा हूँ, ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन है कि अप्रभव एवं, ठीक है, उपप्रभव ज्वार किसे कहते हैं? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको भी पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओके। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रवाल भित्ति क्या है, ठीक है, तो प्रवाल भित्ति क्या है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आप लोग पढ़ना चाहे तो पढ़ लीजिएगा, अदरवाइज इंपॉर्टेंट इतना नहीं है, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, अगले यानी कि यहीं पर समाप्त होती है अति लघुत्तरीय क्वेश्चन। अति लघुत्तरीय क्वेश्चन और भी मैं आप लोगों को बता दूंगा, आप लोग को व्हाट्सअप और उस पर टेलीग्राम पे, ठीक है। पार्ट बी, ठीक है, पार्ट बी यानी कि खंड बा में कितने क्वेश्चन है जो कि इंपॉर्टेंट है, जो कि अति लघुत्तरीय बेस के इसमें देख लेते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत के पक्ष में मुख्य परिणामों की विवेचना कीजिए। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मोस्ट नहीं कहेंगे लेकिन इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिएगा, आपके एग्जाम में आने के चांसेस हैं, ठीक है, महाद्वीप के बारे में, ठीक है, महाद्वीपीय प्रवाह का सिद्धांत क्या है। अगला कि पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित जेम्स जींस को जोड़िए परिकल्पना की संक्षिप्त व्याख्या कीजिए। तो इसके बारे में पढ़ लीजिएगा, पृथ्वी की जो उत्पत्ति हुई है उसके संबंध में जो जेम्स जींस हैं उनकी ज्वारीय परिकल्पना क्या है उसके बारे में आप लोगों को लिखना है। इंपॉर्टेंट है, मोस्ट नहीं कहेंगे लेकिन पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अपक्षय क्या, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा। ये अपक्षय क्या है, भौतिक अपक्षय के विभिन्न प्रकारों के उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको पढ़ के जाइएगा, आपके एग्जाम में आने के पूरे चांसेस इस क्वेश्चन के, ठीक है। अपक्षय क्या है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भूदृश्य संरचना प्रक्रम तथा अवस्था का फलन है, उपयुक्त कथन की व्याख्या कीजिए। ये भी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट नहीं कहेंगे लेकिन पढ़ना चाहे तो आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला है कि पृथ्वी की उष्मा बजट का उल्लेख कीजिए। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा पृथ्वी के उष्मा बजट के बारे में, ओके। अगला है कि ग्रहणे पवने क्या है, प्रमुख ग्रहणे पवनों का वर्णन कीजिए। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको भी पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप लोगों को मिल जाएगा कि वायु राशि की उत्पत्ति हो तो आवश्यक आदर्श दर्शाइए, क्या बस, ठीक है, वायु राशियों का संक्षिप्त वर्गीकरण प्रस्तुत कीजिए, ठीक है, संक्षिप्त वर्गीकरण आप लोगों को प्रस्तुत करना है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसके आप लोग क्रॉस कर दीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन इसमें मिल जाएगा कि, ठीक है, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति की विभिन्न अवस्थाओं का चित्रण वर्णन कीजिए। तो शीतोष्ण, ठीक है, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों के बारे में पढ़ लीजिएगा, ये भी आपके एग्जाम में आएगा, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन चक्रवातों से संबंधित आएगा, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि महासागरीय जल के तापमान को प्रभावित करने वाले कारकों की विवेचना कीजिए। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको भी पढ़ लीजिएगा। देखिए हो सकता है जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ यही जरूरी नहीं कि यही क्वेश्चन आ जाए, इसी क्वेश्चन को घुमा फिरा के आप लोगों को पूछा जा सकता है, ठीक है, कि महासागरीय, ठीक है, महासागरीय जल के तापमान को प्रभावित करने वाले कारकों की जो है विवेचना करना है। अगला है कि ठीक है, अटलांटिक महासागरीय धाराओं का वर्णन कीजिए, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को पढ़ सकते हैं। अब खंड सा आ जाता है यानी कि पार्ट सी, अति सॉरी दीर्घ उत्तरीय यानी कि विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन। विस्तृत उत्तरीय में आप लोग ये पढ़ के मत जाइएगा, पहला क्वेश्चन ये आपके एग्जाम में इस तरह क्वेश्चन नहीं आएंगे, ठीक है। और जलीय क्रिया द्वारा विकसित, ठीक है, निष्फेड़ात्मक स्थलीय स्थल कृतियों का सचित्र वर्णन कीजिए। तो जलीय क्रियाओं के बारे में पढ़ लीजिएगा आपके एग्जाम में, जलीय क्रियाएं एक गूगल पे जाइएगा, जलीय क्रियाएं क्या हैं, ठीक है, तो उसमें आप लोग उसका आंसर पढ़ लीजिएगा। अगला है कि भू तल पर तापीय एवं गतिक कारणों से नियंत्रित प्रमुख वायु दाब पेटियों की व्याख्या कीजिए। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन पढ़ सकते हैं आप लोग इसको भी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कोपेन के अनुसार विश्व की जलवायु का वर्गीकरण कर, करते हुए विवेचना कीजिए, ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि प्रवाल भित्तियों की उत्पत्ति के संदर्भ में डार्विन के अवतलन सिद्धांत का आलोचनात्मक विवेचना कीजिए, ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं, इसको भी आप लोग नहीं पढ़ सकते हैं। तो कुल मिला के जो भी मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों को बताया कि ये इंपॉर्टेंट है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में आने के चांसेज हैं, वो आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा, उसमें आप लोगों को ज़्यादा चांसेज हैं आपके एग्जाम में वो क्वेश्चन आने के। तो गूगल पे आज ही पढ़ लीजिएगा, नहीं तो सुबह ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि आप सभी कल ही एग्जाम है और जिनके आने वाले दिनों में है उनके लिए भी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और जो क्वेश्चन अति लघुत्तर, लघुत्तर, विस्तृत उत्तरीय वाले क्वेश्चन है वो भी मैं आप लोगों को डाल दूंगा, और भी क्वेश्चन है तो आप लोगों को पढ़ के जरूर जाइएगा, काफ़ी मदद मिलेगी। आप लोग जब एग्जाम देकर आएंगे तो खुद ही बताएंगे, ठीक है। तो फिलहाल आज की इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं और क्वेश्चन आपको हम डाले दे रहे हैं, आप लोग पढ़िएगा, ठीक है। साथ साथ में आप लोग ये भी बता दीजिएगा और कौन सा आपका सब्जेक्ट है और कौन से सब्जेक्ट का मॉडल पेपर आपको इसी तरह चाहिए और कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो मैं आपको बताऊँ, तो कमेंट सेक्शन में आप लोग अपनी राय दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। और आप लोगों को कोई क्वेश्चन है, कोई आप लोगों को पूछना है तो कमेंट सेक्शन में आप लोग बेशक पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे और चैनल से जरूर जुड़े रहिएगा, ठीक है। आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।